हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Jelly जो बच्चे से लेके बड़े तक सभी पसंद करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बिना gelatin के बनाएंगे हम और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, सभी पसंद करते हैं इसे। तो चलिए इसका रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए Orange. आज हम Orange Jelly बना रहे हो तो मैंने यहाँ पे चार Orange लिया है और इसके जूस निकाल लेना है। आप चाहे तो क्वांटिटी में कम या बढ़ा सकते हो। Jelly बनाने से पहले हमें एक प्लेट को ग्रीस कर लेना अच्छे से। मैंने यहाँ पे घी से ग्रीस कर रही हूँ, आप चाहे तो तेल से भी कर सकते हो। ग्रीस करने के बाद प्लेट को एक साइड में रख देना है और एक पैन लेंगे। फ्लेम को हम ऑफ रखेंगे। जो जूस निकाले थे हमने Orange में से, वो मेज़रमेंट के हिसाब से यहाँ पे मेरा डेढ़ कप बना है। तो आप यहाँ पे कम या ज़्यादा भी डाल सकते हो। याद रखना है फ्लेम को ऑफ रखना है। और यहाँ पे हमें दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे, जो मक्के का आटा होता है, कॉर्न स्टार्च बोलते हैं वो। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डाले हैं और यहाँ पे मैं शुगर डाली हूँ, जो यहाँ पे तीन बड़े चम्मच है। अगर जूस खट्टा है तो ज़्यादा डालें और मीठा है तो कम डालें। तो शुगर की क्वांटिटी जो है वो आप अपने मनपसंद से ही रखें। और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो कॉर्नफ्लावर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे। और इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे क्योंकि जो Orange है वो थोड़ा येलो दिख रहा है, वो ज़्यादा कलरफुल नहीं है, इसलिए आप डाल भी सकते हो, नहीं भी ऑप्शनल है। सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें फ्लेम को ऑन करना है। फिर इसे धीरे धीरे हिलाते रहना है, चलाते रहना है ताकि ये गुठलियाँ ना बन जाए, अच्छे से पक जाए। तो इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है। और ये बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में बन जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे धीरे धीरे इसका कलर चेंज हुआ है और थिकनेस भी आ गए इसमें। तो और थोड़े टाइम के लिए हम इसे पकाएंगे और इसे पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे ना पकाएं। तो ये धीरे धीरे जल्दी पक जाता है। तो आप देख सकते हो ये गाढ़े भी हो चुके हैं और थोड़ा सा हमें इसे गाढ़ा करना है। तो इसे चलाते रहना है, चलाते रहना है क्योंकि इसमें बबल्स आते हैं और वो बबल्स आपको लग सकता है, बहुत ही गर्म होता है। तो इसे चलाते रहना है। और ये हेल्दी भी है, सिर्फ इसमें मैंने फूड कलर डाली हूँ तो वो ऑप्शनल है। और ये बिना gelatin के बने हैं। यहाँ पे Jelly पक चुके हैं और हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसके जो मोल्ड आते हैं उसमें भी डाल सकते हो या फिर छोटे-छोटे कटोरी ग्लास में भी डाल सकते हो। अब अपने हिसाब से शेप दे सकते हो। प्लेट में डालने के बाद इसे थोड़ा सा टैप करना है ताकि ये अच्छे से फैल जाए। फिर हमें इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखना है, फिर फ्रिज में रखना है इसे दो से तीन घंटे के लिए। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन घंटे बाद निकाली हूँ। तो आप देख सकते हो जो Jelly है वो परफेक्ट बने हैं। उंगली की हेल्प से चारों ओर से Jelly को निकाल ले और चाकू से इसे काट ले, फिर ये आसानी से निकल जाता है।
आप देख सकते हो कितने आसानी से निकल रहा है जेली और ये देखने में कितना सॉफ्ट और वाव। यहाँ पे मेरा बेटा खाने के लिए रेडी है। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप ऐसे भी इसे खा सकते हो। और ये बिना जेलेटिन के है तो इसलिए बहुत ही हेल्दी है। मैं यहाँ पे जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है उसी में से इसे कोटिंग करूँगी। आप चाहे तो ऐसे भी सर्व कर सकते हो। कोकोनट से ये देखने में और भी अच्छा लगता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। तो यहाँ से हम इसे कोटिंग कर लेंगे और इसे आप फ्रिज में भी रख कर खा सकते हो। आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है ये और बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बिल्कुल भी टूटा नहीं है ये कहीं से भी। एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट जेली बना है जो बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं और बड़े भी पसंद करते हैं। यहाँ पे जेली बन के रेडी है, आप इसे कैसे भी खा सकते हो। कैसे लगी है आपको जेली वाली रेसिपी प्लीज़ कमेंट करके बताना। बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही टेस्टी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें घर में। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.